सो हेले उरिवन चले डिसकस कर लेते हैं नेक्स्ट प्रेक्टिस कुशन बॉठनी के वहला कुशन है आपका वायू प्राकित पुस्प में होते हैं पिर प्राकित पुस्प में होते हैं बहुत अच्छा कुशन है बहुत ही प्यारा कुशन है देखो समझने वाली बात है यू प्राकित तो यहां पर अगर प्रागण वायू से हो रहा है एर के मादियम से हो रहा है तो इसमें कौन सा गुन पाया जाएगा पुस्प में तो वो पाया जाएगा आपका बड़ी पिचाकार वर्तिकागर क्योंकि यहां पर इस्टिगमा ला जैसा कि आप यहां पर देख पारूंगे इन में वायू प्राकित पाया जाता है तो इनके देख लो आप इस्टिगमा कितने बड़े है बहुत ही बड़े इस्टिगमा है यहां पर देख लो आप डाइग्राम में यहां पर इमेजस में आप देख पारूंगे कितने बड़े यहां पर इस्ठिगमा है तो बहुत अच्छा क्यूसन है अगर समझ गे चलोगे तो चलो बढ़ते आगे के और आई होप यह क्यूसन आपको समझ में आ गया होगा कि वायू से जो प्राकित होते हैं वो पुष्प के वर्तिक आगर बढ़े क्यूं होते है ठीक है चलते बढ़ते आगे के और सो यहां पर राइट आप्शन हो जाएगा आपका बढ़ी पिछाकार वर्तिक आगर नेक्स्ट आपकी जो सद कोशी है किसके साथ पाए जाती है यानि कि कामपानियन सेल आर फाउंड टोगेदर विट ओप्शन देख सकते हैं आप इस तुल कौने तो उत्तक या फिर साल निकाए या फिर मज्जा मर्दू तक तो इसका राइट ओप्शन हो जाएग आपका साल निकाए ठीक है स्लेव ट्यूब चाहिए तो उसका डाइग्राम भी आप देख सकते हो इस परकार क्यों होती है आपकी स्लेव ट्यूब चाली न लिकाए तो बेसिक पार्ड भी आपको पताऊना चाहिए और ये तो डाइग्राम आपने NCRT 11th की बुक में भी देखा होगा तो इस परकार का होता है सो राइट ओप्शन इज सीवा लाओ जाएगा अगला क्यूशन 30 कले और ये नोलेज आप में होना चाहिए पोधों की उमर के अध्यन को क्या कहते है स्टेडी आप एज आप दा प्लांट इस कॉल्ड डेंडरोलोजी जाइलोटोमी पैंडरोलोजी सारी रिकी तो देखो विद्यारतियो पोधों की उमर के अध्यन को हमेशा कहा जाता है डेंडरोलोजी क्या कहा जाता है डेंडरोलोजी एक्जाम में आ जाए तो डेंडरोलोजी आपको करके आना है और बेसिकली बांकी की ट्रंबी आपको पता होना चाहिए कि पेंडरोलोजी में क्या होता है, सारी रिख में क्या होता है वो तो आपने MKS Academy एप डाउनलूड कर रखा होगा तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है लिंक की नीचे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर भी पीडियाप आपको मिल जाएगा MKS Academy एप पे अगला है जीवानों में लेगिक जनन की खोज किसने की डिस्कवर सेक्टर रेप्रोड़क्शन इन बिक्टेरिया लिवन हॉक, लेडर ब्रक, टॉटम, वार्चन क्रिक, मैस्वरी तो जीवानों में लेगिक जनन की कोज किसने की थी भोग की थी लेडर ब्रक, टॉटम ने ठीक है और ये सांटिस्ट कौन थे चलो मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको याद रहे जैसा है कि आप यहाँ पर देख पा रहेंगे ये वो सांटिस्ट है सो राइट आप्शन इज बी बाला लेडर ब्रक, टॉटम अगला क्यूसन है हेटरोसिस्ट होती है हेटरोसिस्ट अकर इन किस में होती है रेड एलगे, ग्रीन एलगे, ब्लु ग्रीन एलगे, ब्राउन एलगे हेटरोसिस्ट किसमे होती है तो वो होती है आपके नेल हरित सेवाल में ब्ल्यू ग्रीन एल्गे में जो की यहाँ पर दे रखा है और ब्ल्यू ग्रीन एल्गे तो आपने अवज से देखा होगा कहीं ना कहीं पर तो आपने देखा होगा इवन आपके आज पास भी ग्रीन जो आपका बिल्यू ग्रीन एल्गे है वो होगा चलो इसको इमेजिस की साहिता से समझ लेते ये होता है आपका नील हरित सेवाल देख लो आप आपके आज पास गाओं में सहर में छोटा मटा तलाब होगा ना तो वहाँ पर पानी बरा रहता होगा तो इस परकार का ग्रीन ग्रीन हो जाता होगा उपपर तो ये आपका नील हरित सेवाल होता है इदर देख लो आप इस परकार का हरा हरा अच्छा जाता है इसी को नील हरित सिवाल बोलते अब आप बोलें कि सर इसमें हिट्रोसिष्ट कहां पर दिखेगा तो देखो विद्यार तो इसको देखना होगा माइक्रोस्कोप में यानि कि तोड़ा सा यहां से हमको नील हरित सिवाल लेकर जाना होगा लेब में और वहाँ पर माइक्रो इसकोब में देखना होगा जैसे ही माइक्रो इसकोब में हम देखेंगे इस परकार का हमको दिखाए देगा तो यहाँ पर हमको इस परकार के सरचना दिखेगी इस परकार की तो इनी को हेटरोसिस्ट बोलते है जो कि नेल हरित सेवाल में पाई जाती है इसके अलावा यहाँ पर दूसरा नाम भी याद रखना यह सीट का क्यूसन यहीं से भी बन सकता है कि उसके अलावा और क्या पाई जाता है तो ऐसे समझना होता है क्यूसन को तो यहाँ पर नील हरित सेवाल में ये पाया जाता है, ठीक है, चलिए बढ़ते हागी गोर ओके, नील हरित सेवाल अगला, जीवाणु में सवसन होता है Sight of Respiration in Bacteria जीवाणु में सवसन होता है, मैट्रो कॉंडिया में, मीजोसोम में, गोलजी काय में, केंदरंग में बताइए, बहुत आसान की उसने बहुती तो वो आता है मीजोसोम में, याद रखना अगर नहीं है तो मीजोसोम में की उसन बन सकता है AGAIN, intrinsic जाम में, मीजोसोम में और मीजोसोम तो आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो तोड़ा सा आपको डाइग्राम दिखा देते ताकि आप जान जाओ यहाँ पर आप देख पारूँगे मीजोसोम यह देखे मीजोसोम यह देखे आपका कैपसुल होता है सेलवाल होता है फलेजिला होता है ठीक है फ्लाजमेट होता है इदर डाइग्राम कापी हैलफ फूल है आपका यह मीजोसोम देखे आप इस परकार का होता है और बिक्टेरियम और क्या होता है फ्लेजिला होता है ठीक है तो यह आपका मीजोसोम इस परकार की होता है जो कि रेस्पारेसन में योगदान देता है ठीक है तो राइट आप्शन मिज़सों अगला आवर्थ बिजी पोदेका भुरुन पोस होता है एंडो स्प्रम औप एंजो स्प्रम प्लांट आवर्थ बिजी पोदेका भुरुन पोस होता है त्री गुनित धी गुनित एकल गुनित बहु गुनित और यहां पर समझना जरूरी है आवर्थ बीजी को पहले तो आपकी नोलेज के लिए हम बता दे कि आवर्थ बीजी वो देखा जो भून पोसे वो त्री गुनित होता है क्या होता है त्री गुनित और यहाँ परसमझने इपोंट होता है आवर्त बीजी और अनावर्त बीजी तो आपको पता हुगा है जिनके बीज जो है जो है close होते धिक है और नंगन बीजियं की जिमНमर्ष्प्रम उनमें नगन बीजयं की बीज बहार यह आपको दिक क्योंकि बहुत सरे को पता है नहीं होता कि आवर्थ बीजी क्या होते अनावर्थ बीजी क्या होते जीम्नोस्प्रम क्या होता है अगर आपको यह पता नहीं है तो पर आगे के क्यूसन कैसे कर पाओगे तो इनको समझ लेते हैं जैसा कि आप यहां पर देख पारोंगे तो इसको देखने के बात आपको क्या लगता है कि यह जिमनोस्प्रम है यह फिर एंजोस्प्रम में बताओ क्या लगता है आपको होब इसली बात है यह आपका एंजर स्प्रम है क्योंकि इसमें सिड्स, अंदर की और क्लोज आपको देखने को मिलेंगे ठीक है? पूरी पूरी जो ओवल से पूरे अंदर आपको देखने को मिलेंगे कोई भी पार्ट इसका बार नहीं है से कलोज हैं मतला भी है पूरा को पूरा सिस्टम जब कि दूसरी हो जो जीमनोस्प्रम को देखोगा ना तो आपको सब बीज वगरा सब नंगन बीज मिलेंगे तर देखा आप बाहरी खजूर हो गया पाइनेपल हो गया है ना इसके लाव कापी सारे ऐसे हैं यह सब किस में आ पाड़ पर पता होना चाहिए कि इस्टिग्मा कौन सा होता है यह पर वाला होता है इस्टाइल कौन सा होता है यह वाला होता है ओवेरी कांपर होता है यहां पर होता है गुड़ल में ओवल यहां होता है ठीक है तो यह बेसिक पाड़ पर आपको पता होना चाहिए एंतर इ अगला इस्पाइरो गायरा का कलोरो प्लास्ट होता है कलोरो प्लास्ट और इस्पाइरो गायरा कप जैसा सरपिल कुणलिन बैलनाकार तो यहां पर सबसे पहले समझना जरूरी है इस्पाइरो गायरा को कि इस्पाइरो गायरा होता क्या है तो इस्पाइरो गायरा को चलो देख लेते ताकि अच्छा आपको समझ में आए क्योंकि हमारा उद्दे से भी यही कि आपको हर क्यूसन का आंसर आपको समझ में आए ता समझ लेते कि होता क्या है इस पैरो गाईरा जैसा कि आप यहां पर देख पारोंगे यह आपने कहीं ना कहीं पर देखा होगा आपके आज पास भी देखा होगा बट आपको पता नहीं है इसका नाम की होता क्या है क्या है तो यह होता इस पैरो गाईरा इस परकार पत्रों के यह और जब कुछ सेंपल लिया जाएगा और जब माइक्रोउस्कोब में देखा जाएगा क्योंकि यहां पर आप पता नहीं लगा सकते कि केसी सर्चना है क्या है हेना बट जब इसको तोड़ा सा सेंपल लोगे ना यहां से तोड़ असा लिए जाए प्रयोगसान में जब माइक्रोस्कॉप में देखोगे तो ये इस प्रकार का दिखाए देगा इस प्रकार का समझगे कि कौन साकार है और इसके कुछ पाड़ भी है यह डाइगराम में आप देख सकते हो यह आपका इस्पैरोगायरा जो कि अब भी हम नंदी से लेकर आए ते उठाए उसकी सरजना यह सेल वाल देख लो कलोरोप्लास्ट ऐसा होता है इसमें कलोरोप्लास्ट ही है अंदर पूरा पूरा कलोरोप्लास्ट तो क्यूसने भी तो यही पूचाता है कि यह कलोरो प्लास्ट है ना उसके सरचना केसी है तो मेरे को तेहां पर सरपिलाकार लग रही है देख लो आप सरपिलाकार तो आंसर भी मैं तो यही कर किया हूँगा सरपिलाकार तो चलो मैंने भी कर दिया सरपिलाकार और जब आंसर की देखी तो आंसर भी सही निकला स्रिपिलाकार समझ के पढ़ेंगे तो सब सही जाएगा सिंबल से बात है अगला कीस वरग में जन्नांग एक और सिके होते इन विच क्लास दा रेप्रोडेक्टिव ओर्गन और यूनिसेलिलर अनावर्त बीजी तेलोफाइटा, थेलोफायटा, साईलोफायटा किस वरग में जन्नांग एक और शीके होते और हर एक वरग आपको पताऊना चींए पर रखाओगा आपने ब्राईयोफाइटा, तेलोफायटा, थेलोफाइटा तो मैं आपको बता दूँ जो एक कोशी के जनांग होते होते है थेलोफाइटा में किसम होते है थेलोफाइटा में अब थेलोफाइटा में कौन-कौन से आते है प्लांट सो देख लेते है जिसा है कि आप यहां पर देख पार होंगे यह है आपका थेलोफाइटा समो बलवा हो गया, कारा हो गया, ठीक है, इसके लावा यहां पर आप, कलोड़ो फूर आओ गया, यह सबी थेलो फाइटा में आते हैं, बराइव फाइटा में क्या आता है, पिर, बराइव फाइटा में फ्रन आता है, ठीक है, मौस आता है, तो इस परकार हरे का, अपना अपना होंगे चार उप्सन उन्हीं में सापको चूज करना होगा एक्जाम में तो तेलो फाइटा को तो याद रख लो किया पता इन्हीं से काम बन जाए आपका चोटा पता हो या ना हो ये तीन पता है ना तो चोटा आटोमेटिक आजाएगा आपको जैसे कि क्यूसन बन जाए कि निमन में से कौन सा थेलो फाइटा का एक्जामपल नहीं है तो ये तीन पता है चोटा कुछ भी आजाए तो आप उसी को करोगे कि हाँ वो नहीं है बागे तीन तो है तो ऐसे भी क्योंसन बन जाता है क्लियर ओके तो थेलोपायटा में होता है अगला जातिवरत क्या है वाट इज फ्लोजेनी तो हर एक बच्चे को बता है कि जातिवरत क्या होता है वो होता है आपके जीव के विकास का इत्यास History of the Development of Organism जीव के विकास का इत्यास ही क्या होता है? जाती बरत होता है यह हो जाएगा Option C जीव के विकास का इत्यास को बोलते है अगला क्योशन सबसे चोटे आवार्त बीजी पोदे का नाम बताना है Name the smallest angels from क्योशन को समझना smallest angio sperm की बात हो रही है ना कि जीमनो sperm की तो angio sperm में ही डूण के आपको बताना है और वो भी डूण ना इन चार ओप्सन में सही एक्स्ट्रा ओप्सन नहीं चलेगा इन चार में से आपको बताना है कि इन में से सबसे चोटा कुन सा है तो वो है आपका Lemna ispsich क्या है Lemna ispsich अब आप बोलेंग सरी Lemna क्या होता है तो अब इसे दिखाएंगे क्योंकि जब आप हमारे पास आये हो तो पूरा आपको समझा कर जाएंगे Lemna जो होता है बहुत ही चोटा प्लांट होता है चलो इसको देख लेते जैसा है कि आप यहां पर देख पार होंगे यह है आपका Lemna ispsich और जब आप कहीं न कहीं पर गूमने गए होंगे तो कहीं न कहीं पर आपको इस परकार के पानी में आपको इसे देखने को मिले होंगे चोटे चोटे प्लांट तो वो क्या था वो आपका Lemna ispsich ही था तो यहां पर देख लो कितना चोटा ही है और जूम करके देखें तो बहुत ही चोटे चोटे प्लांट होता ही है किलेर इसी कारण आवर्थ विजी पोदोका जो सबसे चोटा है ना वो Lemna ispsich अगला है आपका विख्यात भार थे प्रानुस्ति सास्त्री कौन थे तो वो थे आपके बिर्बल सहनी कौन थे बिर्बल सहनी इतना सापको याद रखना है और अगला कुशन तो बच्चोवाला है इससे हम आन समझ सकते हो आप बच्पन में आपने पढ़ा होगा दूद को 62.8 डिग्री सेंटी ग्रेड पर 30 मिन्ट तक गरम करके ठंडा करने की प्रिक्रिया को क्या बोलते है साथवी आठवी क्लास में आपने अवसे पढ़ा होगा इस प्रोसेस से क्या होता है बिक्टेरिया मर जाते है तो दूद अच्छा हो जाता है बिक्टेरिया फ्री हो जाता है तो इस प्रोसेस को बोलते है पास्ची क्रण क्या बोलते है पास्ची क्रण याद रखना दूद को गरम करके ठंडा करने वाली प्रोसेस पास्ची क्रण नेक्स्ट नायट्री कारक जिवानु का कारे बताओ नायट्री कारक जिवानु का कारे अमोनिया को नायट्रेड में प्रिवर्तन करना अमोनिया को नाइट्रेड में परिवूर्थन करना जीवानों का अध्यन करते हैं जीवानों का अध्यन करते हैं संक्राइब्र करें रहा हैं il nouveaux तो वह करते हमें मिल जाएगा है कि संद्द हैं कि इसे अगर आप नंट की मिल जाएगा आपको अगला कोशी का बित्ती अनुपस्तित होती है किस में अनुपस्तित होती है direct question बनता है कोशी का बित्ती किस में अनुपस्तित होती है माइको प्लाजमा में, जिवाउन में, कवग में, साइनो विक्टेरिया में समझने वाला question है बहुत सारी विद्यार्ती गल्त करके आते इसको है कि भूशते विद्यार्थे ऐसे जो byolit टीक कर 두क करके आते बर आईसा गल्द्यश्य आपको नहीं करनी है तो दिखाए देते चलो आपको ताकि आपको भी एकिन हो जाए जिसा कि आप यहां पर देख पारूंगे यह आपका माइको प्लाजमा तो इसमें पहले देख लेते क्या क्या पाया जाता है तो प्रोटिन है इसमें डेने भी पाया जाता है राइबोसों भी पाया जाता है आर क्योंकि है नहीं इसमें और उपर भी लिकावाई ऊसेल वॉल यानिकी सेल वॉल कोसी का भित्ति नहीं पाइजाती। मै को प्लाजमा में सबसे चोटा जीव मीठट क्योंस का भी यह ही है। माइको प्लाजमा बहुत इपोटेंटे यहां से कुशन बनता है तो इसमें कोज़सी का पित्ती नहीं पाए जाती इसी वज़ेसिस का राइट आप्सन यहां पर माइको प्लाजमा हो जाएगा विशान की कोज किस ने कीती डिसकवर वाइरस दार्विन कुराना रबोटो इवनुषकी विशान की कोज किस ने कीती तो वो कीते आपके इवनुषकी ने ठीक है इवनुषकी ने अगला प्रोकेरियोटिक तता यूकेरियोटिक में मुक्य अंतर आपको बताना है दा मैंन डिफरेंट बिट्विन प्रोकेरियोटिक और यूकेरियोटिक चार ओप्षन आपके सामने है प्रोकेरियोटिक और यूकेरियोटिक में डिफरेंट आपको बताना है अंतर आपको बताना है कौसिका कला प्रोकेरियोटिंग में अनु उपसित होती है UK रोकेरियोटिंग में उपसित होती है या फिर केंदरक कला प्रोकेरियोटिंग में अनु उपसित होती है UK रोकेरियोटिंग में उपसित होती है जबकि यूकेरियोटिक में पाय जाती, यह मेन अंतर है। जब आप इसका डायग्राम देख लोगे, तो और भी क्लियर हो जाएगा। जैसा है कि आप यहाँ पर देख पारूंगे। यह है आपकी प्रोकेरियोटिक कोसिका और नीचे वाली यूकेरियोटिक कोसिका तो दोनों को देखो आप साइटो प्लाज दोनों में पाया जाता है राइबोसम दोनों में पाया जाता है प्लाजमा मेमरान दोनों में पाया जाती है यानिकि सेल मेमरान दोनों में पाया जाती है किलिर अब अंतर क्या है फ्ले जिला के अवल प्रोकरियोटिक में ही पाया जाता है जबकि UKRAITIC में नहीं पाया जाता और जो गोल जी, body विगरा है यह सब इसमें पाया जाती यूकेरियोटिक में इसमें नहीं पाया जाती और यहाँ पर nuclear membran Kendruk-जिल्ली है, वो इसमें पाया जाती है जबकि इसमें नहीं पाया जाती तो यह हो गया सबसे बड़ा अंतर केंद्रक जिल्ली इसमें नहीं है जबकि इसमें केंद्रक जिल्ली है इतना सापको पता रखना है तो यह डाइग्राम खापी पोटेंट है यूकेरियोटिक का और प्रोकेरियोटिक का प्रोकेरियोटिक में फ्ले जिला है यसमें कैंद्रकजिली यह जब कि यही बोड़ बड़ा अंतरे इन दोनों में पाया जाता है सो इसी वज़शन से इसका राइट आप्सन चैंद्रक ला प्रॉक्री रेटिंग में अनुपın सित होती है और जब किसमें में उपसित होती है यह इसका राइटlusion हो जाएगा भी वाला को नेक्स्ट के नेंगर में से किस पार्द की कोशिका में होता है तो वह होता है इसका नियूरोस準 पॉरा में अब यहाँ पर अब बोलें यह किqi तो नियूरोस्पॉरा को देख लेते यह जैसा अगयना पर आप देखभा रहूंगें यहें आपका न्युरोटैड अस्पर कर गार वहते हैं कि फ्रकार्गा होता है आपका न्युरोटैड पैसा किलेर नेक्स्ट एकोडोन में कितने नुकलोटाइड पाए जाते हैं हाउ मेनी नुकलोटाइड परजेंट इन एकोडोन कोडोन आपने जेनेटिक्स में वसे पढ़ा हुगा कि एकोडोन में कितने नुकलोटाइड पाए जाते हैं starting codon भी आपको पताऊना चाहिए stop codon भी आपको पताऊना चाहिए तो option है 1, 2, 3, 4 तो एक codon में हमेशा 3 ही nucleotide पाए जाते हैं कितने 3 ही nucleotide पाए जाते हैं कैसे चलो इसको भी समझ लेते हैं जैसा कि आप यहाँ पर देख पार हूँ यह है आपका codon ठीज है इस परकार का 3-3 का होता है कि नहीं होता है 3-3 का समू होता है 3-3 का ही होता है देख लेना आप जैसे कि आपका stop codon UAA तो यह 3 का ही है और यह भी 3 का ही है यह 3-3 से मिलकर बनाए देखो यह nucleotide तो यहाँ पर 3 ही इसका right option होगा आप यहाँ पर देख सकते हो 3-3 का ग्रूप होता है इनका और 3 ग्रूप मिलकरी एकोडोन यहाँ पर बनाते है तो इसी कारण इसका जो right option है C वाला 3 हो जाएगा काभी सारी विद्धा तो कमेंट बेख आ रहे थे और अधिक multiple choice question हम को चाहिए तो चलो इसका process में आपको दिखा देता हूँ Google Play Store प्याना है Search करना है MKS Academy ठीक है MKS Academy आपको Search करना है Download करने लना है इसको और यहाँ से course buy कर रखा होगा तो कापे सारे टारीग्राम, PDF और गेरा सब आपको यहाँ पर मिल पाएंगे Link नीचे description में दे रखा है धन्यवाद